यूपी के देवरिया में छह लोगों की हत्या। ये खूनी संघर्ष कहीं और नहीं, उत्तर प्रदेश में देखने को मिला है। दस बीघे जमीन की कीमत चुकानी पड़ी पूरे परिवार को। क्या है पूरा मामला, देखिए आज हमारे इस क्राइम रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं कुमार बबलू और आप देख रहे हैं Abc Hindustan. आज मैं एक ऐसे दिल दहला देने वाली घटना का जिक्र करने वाला हूं जिसको देखने के बाद आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जी हां, मैं बात करने वाला हूं महज गोरखपुर से 50 किलोमीटर की दूरी पर देवरिया, एक ऐसा जिला जहां पर एक खूनी संघर्ष देखने को मिलता है। इस खूनी संघर्ष में मैं बता दूं, पूरा परिवार खत्म हो जाता है। मात्र जमीनी टुकड़ों की वजह से आज पूरा परिवार काल के गाल में समा गया। इस तरह से खूनी संघर्ष आखिर कब तक चलता रहेगा? कहीं ना कहीं ये प्रशासन पे भी सवाल उठाता है। अगर इस मामले को सुलझा दिया गया होता तो आज ये परिवार ना उजड़ते। दस बीघे जमीन की वजह से आज पूरा परिवार काल के गाल में समा चुका है। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदारी किसकी थी? इस घटना को रोका जा सकता था। इस खूनी संघर्ष में आखिर छह लोगों की जानें गईं, इसका जिम्मेदार कौन है? जहां पे प्रशासन बड़े वादे करती है कि प्रदेश में अब अमन और शांति ही शांति दिखाई दे रही है, माफिया थर थर कांप रहे हैं, लेकिन ये कौन माफिया थे जो दिन दहाड़े गोलियों की बौछार कर देते हैं और इस गोलियों की बौछार में छह लोगों की मौत हो जाती है।
देवरिया जिले का ये ऐसा मामला जो दिल दहला देने वाला है। कहीं ना कहीं इस मामले के पीछे प्रशासन की लापरवाही है। अगर ये जमीनी विवाद पहले सुलझा दिया गया होता तो ये मामला आज नहीं हुआ होता। इस मामले को लेकर के तमाम ऐसे बिंदु सामने आए जिसमें प्रशासन पे भी उंगलियां उठना शुरू हो गई है और अब यह घटना राजनीतिक मुद्दा बनता जा रहा है। वो कैसे, अब आप पूछेंगे, आपके जहन में भी ये होगा कि आखिर अभी राजनीतिक मुद्दा कैसे ले रहा है। राजनीतिक पार्टियों के अध्यक्ष ट्वीट कर रहे हैं और इसे यादव बनाम ब्राह्मण का नाम दिया जा रहा है। इस घटना को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री जी आनन फानन में जांच कमेटी का गठन करते हैं और टीम जांच में लग चुकी है। प्रशासन मुस्तैदी से इस घटना को लेकर के जांच कर रही है और पूरे गांव को प्रशासन ने छावनी में क-, तब्दील कर दिया है ताकि और कोई वारदात ना होने पाए। बाकी आपका क्या विचार है, मैं विजुअल के माध्यम से ये, ये दिखाने का प्रयास किया, इस पूरी घटना पे प्रकाश डाला। बाकी आपका क्या विचार है एक खूनी संघर्ष को लेकर के, आप हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। बाकी आप अगर हमारे इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देश दुनिया की छोटी बड़ी खबरों को पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कैमरे के पीछे से हमारा सहयोग कर रहे थे शिवम पॉटर जी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।